हाय फ्रेंड्स, BrahMos Academy के यूट्यूब चैनल में आपका वेलकम। मैं सरुण कुमार। आज का जो वीडियो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड हेल्पफुल होने वाला है, जिसमें आपको मैं बताने वाला हूं जो बच्चे Sainik school military school 2024-25 के लिए एंट्रेंस Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सभी बच्चों के लिए हेल्पफुल रहेगा। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Sainik school military school का फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, आपको कितना समय मिलेगा फॉर्म फिल करने के लिए, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स उसमें अप्लाई अप्लाई करने के लिए रिक्वायर्ड होंगे, जो डॉक्यूमेंट्स आप समय रहते हुए अभी से तैयार कर लें जिससे कि फॉर्म फिल करते समय आपको प्रॉब्लम कम से कम हो। इसके साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए बच्चे का फॉर्म फिल करने के लिए Sainik school military school का, एंड उसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि क्या क्वालिफिकेशन होगी, कौन सी क्लास में बच्चा रनिंग होना चाहिए, कौन सी क्लास पास आउट होना चाहिए। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इस वीडियो में हम complete one by one point पे बात करेंगे। इसके साथ ही मैं सभी स्टूडेंट पेरेंट्स को ये बोलूँगा, जो स्टूडेंट हमारे यूट्यूब चैनल पे फर्स्ट टाइम वीडियो हमारा देख रहा है तो वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें एंड बेल आइकन को भी ऑन रखें। जब भी जो भी नोटिफिकेशन आएगा Sainik school military school form कैसे फिल करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रहेगा, वो टाइम टू टाइम आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे यहाँ से। ओके, इसके साथ साथ मैं उन सभी स्टूडेंट और पेरेंट्स को बोलना चाहूँगा कि जो 2024-25 के लिए एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन कर रहा है या करना चाह रहा है तो वो हमारे BrahMos Academy में भी Admission Open है। यहाँ हॉस्टल, कोचिंग, स्कूल तीनों चीज़ें अवेलेबल है, तीनों सर्विस अवेलेबल है, जहाँ हम हर साल 50 से 60% हमारे सिलेक्शन रेट रखते हैं और मैक्सिमम हम टारगेट बनाते हैं कि बच्चों की Sainik school military school में सपना है वो साकार मैक्सिमम बच्चों का कर सके। तो आप भी यदि रुचि रखते हो बच्चों को तैयारी कराने में या आप कराना चाह रहे हो तो आप एक बार BrahMos Academy कैंपस जरूर विजिट करें। ओके, तो ये बात हो गई एडमिशन को लेके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं विदाउट टाइम वेस्ट हुए इस वीडियो को, जिसमें आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ सैनिक और मिलिट्री का। तो सबसे पहले मैं साइट के बारे में बाद में बताऊंगा कि आप कौन सी साइट पे जाके अपना अपडेट चेक करना है कि फॉर्म आए कि नहीं आया, वो सारा बाद में बताने वाला हूँ। इससे पहले हम बताएंगे आपको कि Sainik school और military school. ओके, तो सबसे पहले हम बात करेंगे Sainik school and military school. Okay, सबसे पहले बच्चे का डेट डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए फॉर्म फिल करने के लिए, वो क्या होना चाहिए वो उसको समझिए। यदि एज क्राइटेरिया मैं पहले क्लियर कर देता हूं कि Sainik school और military school दोनों के लिए एज क्राइटेरिया सेम रहता है। ओके, जितना Sainik school में रिक्वायर्ड होता है सेम वही डेट ऑफ बर्थ आपका military school में रिक्वायर्ड होता है। तो ये दोनों के लिए मैं कॉमन बात कर रहा हूँ। तो इसमें हम बात करें एज क्राइटेरिया, यदि class 6 की एज क्राइटेरिया की बात करूं, class 6 के लिए एज क्राइटेरिया इस जो 2024-25 के लिए रहेगा वो first of April 2013 to 31 March 2015। तो जो class 6 में अभी स्टडी class 6 में Sainik School Military School में एडमिशन होगा उन बच्चों का डेट ऑफ बर्थ क्राइटेरिया होना चाहिए फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2013 टू लेके थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2015 का होना चाहिए, जिसमें ये दोनों डेट ऑफ बर्थ भी इंक्लूड है। ओके, यदि किसी बच्चे का इस डेट ऑफ बर्थ का बर्थ है तो वो दोनों भी एलिजिबल होंगे, ध्यान रखें। अब बात करें class 9 की, तो class 9 के class 9 के लिए रहेगा आपका first of April 2010 to thirty first March 2012। Okay, तो इस डेट ऑफ बर्थ क्राइटेरिया में है वो दोनों class 9th के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है, ये दोनों डेट उसमें इंक्लूड है। यदि किसी का बर्थ डेट ये भी है तो वो भी बच्चे एलिजिबल होंगे class 9th के लिए फॉर्म फिल करने के लिए। ओके, अब इसमें ध्यान रखें, यदि इससे छोटा बच्चा है तो वो क्या करे, इससे बड़ा है तो वो क्या करे। देखो, इससे बड़ा है उसके पास तो कोई ऑप्शन है ही नहीं, उसके ऑप्शंस खत्म हो चुके हैं, वो कभी भी Sainik School Military School में नहीं ज्वाइन कर सकता है, बाकी अदरवाइज तैयारी कर सकता है। लेकिन इससे जो छोटा है वो बच्चे के लिए गोल्डन चांसेस रहते हैं, वो प्री कोचिंग करवाए बच्चों को, प्री कोचिंग या प्री आप Sainik School की प्रिपरेशन में जोड़ दीजिए, जिससे कि आप एक साल पहले से आप तैयारी कराओगे और बच्चा फर्स्ट अटेम्प्ट में यदि पेपर क्लियर कर लेता है तो काफ़ी उसके पास ऑप्शंस बेनिफिट में चले जाता है। जैसे कि उसका जो क्वालिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम समय अनुसार चलती रहती है। जैसे कि वो फिफ्थ में रनिंग में यदि क्लास पास कर लेता है Sainik School Military School, तो एज इट उसमें सिक्स में एडमिशन होता है। यदि सिक्स में रनिंग बच्चा है और वो फिर पास आउट करता है तो उसका एक क्लास का बैक लग जाता है। ओके, तो कहीं ना कहीं नुकसान है। फिर भी वो एनडीए के लिए अटेम्प्ट देता है, वहां भी ऐसा ही होता है, उसका एक एनडीए बैक लग जाता है और एक सीडीएस वगैरह, ये भी एक, एक साल का उसमें क्या हो जाता है, एक चांस कम हो जाता है। ओके, तो हर एक दो चांसेस मिलते हैं, एनडीए के लिए दो मिलते हैं, जैसे सैनिक के लिए दो मिलते हैं, military School के दो चांस मिलते हैं मैक्सिमम। ओके, तो वो फिर एक चांस हो जाता है। तो ये है। यदि मैं बात करूं क्वालिफिकेशन को लेके, तो क्वालिफिकेशन बच्चे की क्या होनी चाहिए, देखिए क्वालिफिकेशन class 6 के लिए एडमिशन के लिए बच्चे का फिफ्थ में रनिंग होना जरूरी है। ओके, फिफ्थ में रनिंग बच्चा class 6 के लिए Sainik School के लिए तैयारी कर सकता है, उसका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। ओके, यदि डेट ऑफ बर्थ है और 6 में रनिंग है वो भी बच्चा इसका फॉर्म फिल कर सकता है। ओके, लेकिन जो बच्चा फोर्थ में है और उसकी डेट ऑफ बर्थ यदि Sainik School Military School के फॉर्म फिल करने के लिए मैच कर रही है तो फिर वो एक क्लास बैक है। ओके, या तो उसको फिफ्थ में करना होगा या फिर आपको ये सोचना होगा कि मैं प्रिपरेशन करवा लेता हूँ इसको और फिर टेस्ट देने के बाद जो भी इसमें यदि रिजल्ट पॉजिटिव रहा, पास हो गया, तो फिर आपको फिफ्थ में फोर्थ जंप करके फिफ्थ का रिकॉर्ड वहां पे आपको ले जाना होगा। वो कैसे करना है कैसे नहीं करना है, यहाँ पे मैं इस वीडियो में लीगल पॉलिसी के अकॉर्डिंग बात करूंगा, वो सब चीजें पॉसिबल है, आप कैसे करोगे। लेकिन ध्यान रखिए कि 6 पास आउट बच्चा यदि डेट ऑफ बर्थ मैच हो रही है और वो 6 पास आउट बच्चे को आप करवा रहे हो तैयारी, तो वो बच्चा वहां एलिजिबल नहीं होंगे। मैक्सिमम 6 में रनिंग फरता हुआ बच्चा एलिजिबल होगा Sainik School Military School के लिए। क्वालिफिकेशन की बात करूँ, यदि वो 7 पास हो गया, 8 में होगा तो 6 में एडमिशन नहीं मिलेगा वहां पे। ओके, तो ध्यान रखिए मैक्सिमम फिफ्थ रनिंग, फिफ्थ में रनिंग के लिए तो class 6 के लिए अप्लाई करते ही हैं ऑलवेज। 6 रनिंग बच्चा भी यहाँ 6 के लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन उसका एक साल बेक होके उसका एडमिशन 6 में ही होगा। ओके, अब बात करें हम यदि क्लास इसके लिए, ओके क्लास 9 के लिए देखिए, क्लास 9 के लिए क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। क्लास 9 के लिए मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ। क्लास 9 में जो एडमिशन होगा सैनिक मिलिट्री में, उसका 8 रनिंग होना जरूरी है। ओके, जो रेट 8 रनिंग रहेगा वो बच्चा Exam देगा Sainik School Military School के लिए। यदि आ, आप सोचिए कि क्लास 9 पास आउट बच्चा भी Exam दे सकता है, कि ध्यान रखिए वो डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग Exam जरूर दे सकता है, लेकिन स्कूल के डॉक्यूमेंट से वो उसका वेरिफिकेशन नहीं हो सकेगा। वहां उनको ओनली 8 क्लास पास आउट बच्चा ही चाहिए। ओके, ध्यान रखिए इस चीज का। इसके बाद यदि मैं बात करूं यहाँ ये तो हो गई क्वालिफिकेशन और एज क्राइटेरिया की। ओके, और ध्यान दें कि क्लास 9 के लिए जो पेपर अप्लाई, पेपर की जो लैंग्वेज रहेगी वो ओनली इंग्लिश रहेगी, इस चीज का ध्यान जरूर रखिए, ये ओनली इंग्लिश में रहता है। और class 6 में बहुत लैंग्वेज रहता है, हिंदी भी रहेगी, इंग्लिश भी रहेगी एंड अदर लैंग्वेजेस भी रहती है, जिसमें जैसे कि उर्दू भी रहेगी, बंगाली भी रहेगी, वो अपने अकॉर्डिंग लैंग्वेज चूज कर सकता है। ओके, एक अकॉर्डिंग कर सकता है, एक इंग्लिश कॉमन रहेगी पेपर में, इसका ध्यान रखें। लेकिन क्लास 9th वाले बच्चे के लिए ध्यान रखें ओनली इंग्लिश में ही होगा। ओके, इसके बाद हम बात करें, ये क्वालिफिकेशन की बात हो गई और ये एज क्राइटेरिया की बात हो गई और फॉर्म फिल करने की बात करते हैं। यदि डॉक्यूमेंट्स की बात करूं तो मैं डॉक्यूमेंट्स बच्चे के लिए क्या-क्या होगा लगेगा। डॉक्यूमेंट्स देखिए, यदि मैं बात करूं मिलिट्री, और इधर बात करूँ सैनिक की। ओके, तो मिलिट्री में यदि डॉक्यूमेंट्स को लेके हम बात करें तो ध्यान रखें कि डॉक्यूमेंट्स मिलिट्री में ओनली आधार कार्ड स्टार्टिंग में लगता है, फॉर्म फिल करते समय ओनली आधार कार्ड चाहिए। यदि आपके पास आधार कार्ड भी नहीं है तो आप विदाउट आधार कार्ड भी फॉर्म फिल कर सकते हो। ओके, आप विदाउट आधार कार्ड भी फॉर्म फिल कर सकते हो, यहाँ ध्यान दें। जिसके पास आधार कार्ड नहीं है वो विदाउट आधार कार्ड भी क्या कर सकता है, जिसके पास not not available Aadhaar card apply for military school form, क्योंकि यहाँ खुद के ऊपर डिपेंड है कि अपन आधार कार्ड उसके साथ शेयर करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते, क्योंकि ये आर्मी पर्सन जो आर्मी डिफेंस सिस्टम होता है वहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्सों को लेके पॉलिसी अलग बनाई गई है, जिसमें आपसे परमिशन मांगता है कि आपका आधार कार्ड आप फॉर्म के लिए अप्लाई करने के लिए देना चाह रहे हो नहीं देना चाह रहे हो, तो आपके ऊपर डिपेंड करेगा वो। तो यहाँ विदाउट आधार कार्ड वाला भी बच्चा चल सकता है, ठीक है, विदाउट आधार कार्ड भी इसमें अप्लाई कर सकता है, ध्यान दें। अब इधर बात करें और बाकी इसमें क्या होता है कि जैसे आप पास कर लोगे military school Exam पास कर लोगे, Exam पास करने के बाद इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू पास कर लोगे, इंटरव्यू पास करने के बाद मेडिकल होता है, मेडिकल पास करने के बाद डॉक्यूमेंट्स आपको रिक्वायर्ड होता है, और वो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। लेकिन अभी से military school के लिए कोई डॉक्यूमेंट्स को लेके आपको टेंशन नहीं पाड़ना है। यदि आप military school के साथ Sainik School का फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपको डॉक्यूमेंट्स पूरे नीड होंगे और वो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रहेगा। ये class 6 और 9 के लिए दोनों के लिए सेम रहेगा। यदि बात करें यहाँ पे तो सबसे पहले बच्चे के पास होना चाहिए आधार कार्ड। पहला जो डॉक्यूमेंट्स होगा Sainik School में आधार कार्ड, क्योंकि यहाँ पे जब हम फॉर्म फिल करते हैं तो साथ में अटैच होती है। ओके, यहाँ पे अपलोड करने होंगे। सेकेंड यदि हम बात करें डोमिसाइल, डोमिसाइल यहाँ रिक्वायर्ड होगा डोमिसाइल। तीसरा बात करें तो कैटेगरी सर्टिफिकेट, कैटेगरी सर्टिफिकेट। चौथा हम बात करें तो category Aadhaar card, domicile, category certificate, birth certificate. Okay, यदि बर्थ सर्टिफिकेट। पांचवा हम डिफेंस की बात करें, वो कैटेगरी में आ गया, डिफेंस पर्सन है तो उसको सर्विंग सर्टिफिकेट का रिक्वायर्ड होगा। यहाँ पे ये 4 डॉक्यूमेंट्स तो नीड हो गया, बाकी कॉमन चीज है, पासपोर्ट साइज की फोटो है, ये तो सब कॉमन हो गया। ओके, जो फोटो है, सिग्नेचर है, ओके, थंब है, ये तो हर एक बच्चे के पास क्या रहते हैं, अवेलेबल डॉक्यूमेंट्स रहते हैं। लेकिन ध्यान दे आधार कार्ड होना जरूरी है, क्योंकि उसमें आधार कार्ड के साथ वेरिफिकेशन भी होने लग गया आजकल। कुछ वैकेंसी में ऐसे होने लग गया है कि जब आप फॉर्म फिल कराते हैं तो ओटीपी से वेरीफाइड होता है। तो यहाँ आधार नंबर आधार नंबर अपलोड होंगे, ध्यान रखिए आधार आधार नंबर लगेगा तो आधार कार्ड आप बना के रखें। इसके बाद डोमिसाइल, डोमिसाइल हर एक स्टेट के बच्चे को फॉर्म फिल करने वाले को चाहिएगा, ध्यान रखें, चाहे वो सैनिक का कर रहा हो चाहे मिलिट्री का। बट यहाँ military school में डॉक्यूमेंट्स नहीं देना, लेकिन यहाँ तो बस बताना है आपको आप कौन से स्टेट से हो। लेकिन यहाँ आप डोमिसाइल का बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि यदि आप होम स्टेट में भर रहे हो तो उसको बताना पड़ेगा कि मेरे पास Rajasthan का डोमिसाइल है और मैं Rajasthan की सीटों के लिए एलिजिबल हूँ। यदि अदर स्टेट के लिए भर रहा है तो अदर स्टेट का Rajasthan का कोटा तभी मिलेगा अदर स्टेट से जब उसको बताना पड़ेगा कि मैं यूपी के लिए अप्लाई कर रहा हूँ और मेरा Rajasthan का डोमिसाइल है, तभी वो Rajasthan का स्टेट का आपको समझेगा। तो ये जिला मजिस्ट्रेट से बनेगा डोमिसाइल, ध्यान रखें। कैटेगरी सर्टिफिकेट की बात करें तो उन ओबीसी, जो ओबीसी के अंदर है, ओबीसी के अंदर भी एनसीएल, एनसीएल ओके, ये नॉन क्रिमिनल लेयर होता है जिसमें ये सेंटर का होना चाहिए। ये आप कहाँ से बनाओगे बेटा, जहां आपका ई मित्र है या साइबर कैफे है, वहां पे जब आप अप्लाई करते हो होम स्टेट के डॉक्यूमेंट्स, वहीं सेम ये कैटेगरी जो आप होम स्टेट का बनाते हो वहीं से ही आपका सेंटर का बन जाएगा। इसके बाद आपका S T S C, S T and S C, ये इसीलिए सेंटर का बनाना पड़ रहा है बेटा क्योंकि ओबीसी में कुछ बहुत सारी कैटेगरीज आती है। कुछ कैटेगरीज ऐसे होती है होम स्टेट के लेवल पर बात करें तो वो क्या रहती है, आ, मतलब ओबीसी में रहती है, जबकि सेंटर स्टेट की बात करें तो सेंटर में आ, स्टेट में वो ओबीसी में आता है, सेंटर में वो जनरल में होते हैं। कुछ कैटेगरी ऐसी है कि सेंटर में ओबीसी में है लेकिन स्टेट में क्या है, जनरल में है। तो उस कंडीशन में सेंटर का होना, सेंटर लिस्ट में होना चाहिए। वो सेंटर लिस्ट में यदि ओबीसी में है तभी उसको जाके क्या मिलेगा, उसका बेनिफिट मिलेगा उस कैटेगरी का। तो ओबीसी एनसीएल को बनाना होगा, एसटी एससी को बनाना होगा। ध्यान रखिए कैटेगरी सर्टिफिकेट आपका जनरल पर्सन को, जनरल पर्सन के लिए नहीं बनता है, जनरल कैटेगरी का कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं बनता है, ध्यान रखें। इसके बाद यदि बात करें कोई डिफेंस पर्सन है तो एक डिफेंस की भी कैटेगरी होती है। डिफेंस पर्सन को यहाँ पे क्या करना होगा, दूसरे मार्क से मैं कर देता हूं। यदि डिफेंस पर्सन है तो डिफेंस को ध्यान रखना, जो ऑन ड्यूटी है उसके बच्चों को तो सर्विंग सर्टिफिकेट चाहिए। ये सर्विंग सर्टिफिकेट कैसा होता है, सर्विंग सर्टिफिकेट या पीपीओ, जो एक्स आर्मी पर्सन है उसको पीपीओ चाहिए। पीपीओ मतलब उसकी सैलरी जो लास्ट टाइम में पीपीओ उसका तैयार हुआ पेंशन के लिए, सैलरी की जो भी उसमें रहा डिटेल्स वो है, वो एक्स सर्विसमैन को पीपीओ चाहिए। यदि डिफेंस का कोटा चाहिए, डिफेंस की कैटेगरी की सीट चाहिए तो उसके पास एक्स पर्सन को पीपीओ और सर्विंग सर्विंग सर्टिफिकेट चाहिए।
सर्विंग सर्टिफिकेट वो है जो ऑन ड्यूटी है, ऑन ड्यूटी वाले अपनी यूनिट से एक फॉर्म आता है, उसको उस पर टाइप कराना होता है कि मेरा बच्चा Sainik School Military School का फॉर्म अप्लाई कर रहा है, उसके लिए मैं डिफेंस जो है मेरे को वो रिजर्वेशन चाहिए, उसमें डिफेंस की सीट का रिजर्वेशन मिल जाता है। उसमें ओनली मोटी मोटी चीज़ लिखी जाती है कि मेरी ड्यूटी यहाँ पे है और मेरा बच्चा Sainik School Military School के फॉर्म अप्लाई करने के लिए ये सर्टिफिकेट अवेलेबल मतलब ये इशू करना होता है, वो वहाँ पे अप्लाई करना होता है। ओके, इसके बाद हम बात करें बर्थ सर्टिफिकेट। बर्थ सर्टिफिकेट ध्यान रखें कि आजकल क्या है कि ऑफलाइन बर्थ सर्टिफिकेट भी बन रहे हैं, ऑनलाइन भी बन रहे हैं। तो ऑनलाइन जो बर्थ सर्टिफिकेट है वही अवेलेबल यहाँ वही क्या रहेगा, आ, मतलब आपका वेरीफाइड होगा। बाकी आप ऑफलाइन बना रखा है तो वो फॉर्म फिल करने के समय तो आपका वेरीफाइड हो जाएगा, बट जब आपका फाइनली सिलेक्शन होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराओगे तो वहां पे ये वेरीफाइड नहीं हो पाएगा। जिस टाइम पे आपको क्या करेगा, ऑफलाइन सर्टिफिकेट आपका बना हुआ है तो तहसील में जाइए, जहाँ पे आपका ऑनलाइन करवाए उसको, उसको लेके जाके वहां बोल दीजिए कि सर इसको ऑनलाइन कर दीजिए, तो आपका ऑनलाइन बर्थ सर्टिफिकेट बन जाएगा, तो वही आपका यहाँ वैलिड रहेगा। फोटो आप करंटली बनाइए, जब आप फॉर्म फिल करते हो तो दो महीने पहले भी बना सकते हो, एक महीने पहले भी खींच सकते हो। ओके, सिग्नेचर और थंब ये आपके इसमें Sainik School के लिए अप्लाई करने के लिए फॉर्म के लिए चाहिएगा। तो अभी आपको क्या करना चाहिए, आपका डोमिसाइल बना हुआ है या नहीं बना हुआ है ध्यान रखिए, ये स्टूडेंट का डोमिसाइल होना चाहिए, पेरेंट्स का नहीं। ओके, कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओबीसी एनसीएल एसटी एससी में हो तो कैटेगरी सर्टिफिकेट बना लो। बर्थ सर्टिफिकेट यदि आपका ऑफलाइन बना हुआ है तो ऑनलाइन कर लो, आप चेक कर लो, उसमें डेट ऑफ बर्थ चेक कर लो, नाम चेक कर लो, कोई अपडेट तो नहीं कराना है, वो सब चेक कर लो। तो ये आपका Sainik School के लिए होगा। अब हम बात करते हैं कि फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, ये काफी इंपॉर्टेंट है। तो फॉर्म कब से स्टार्ट होगा इसको समझिए, फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, Exam कब लगेगा, वो दोनों चीज देखिए। यदि मैं बात करूं फॉर्म स्टार्ट, तो लास्ट ईयर की बात करें तो जो लास्ट ईयर थोड़े डिले होके फॉर्म अप्लाई हुए थे, लेकिन इस बार RMS की बात करें, Rashtriya Military School की बात करें तो ये फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे सितंबर के लास्ट में। ओके, सितंबर के लास्ट में या अक्टूबर के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएंगे, और ये आपके पास इसको मौका मिलेगा नवंबर मिड तक बढ़ने का, नवंबर मिड तक बढ़ने का फॉर्म आपको मौका मिलेगा। तो और इसका Exam है, ध्यान रखिए, इसका जो फॉर्म है 2024 का ही इसको Exam बोला जाता है। रीजन क्या है, यदि जिस Exam का फॉर्म सेम डेट में भरा जा रहा है, सेम ईयर में भरा जा रहा है, सेम ईयर में Exam लग रही है, तो उसी ईयर का बोला जाएगा। यहाँ Sainik School 2024-25 बोला जा रहा है, जबकि military school की बात करें तो इसको 2024 ही बोला जाएगा, 2024 ही बोला जाएगा। तो ये 2024 का RMS का फॉर्म फिल करने का टाइम रहेगा। इसमें करीब आपको नाइन्टी डेज के करीब आपको मिलेगा, दो महीने के करीब मिलता है, डेट एक्सटेंड हो हो के दो महीने फाइनली मिल जाता है। बाकी आप ये मान के चलो कि चालीस दिन तो चालीस से पैंतालीस दिन का आपको समय तो फॉर्म फिल करने के लिए मिलेगा ही मिलेगा विदाउट डेट एक्सटेंड किए हुए। ओके, इसके बाद हम बात करें Exam, तो Exam इसकी बेटा लगती है class 6 और क्लास 9 के लिए। तो Exam लगेगी दिसंबर, दिसंबर के सेकेंड वीक को, हाँ, दिसंबर के संडे के सेकेंड वीक को, ये संडे को सेकेंड वीक को लगी, दिसंबर का जो सेकेंड वीक का संडे होता है। ओके, यहाँ कर लीजिए सेकेंड वीक संडे को ये Exam लगेगा। मीन्स करीब आपका इस बार 8 दिसंबर को Exam लगने की एक्सपेक्टेड पूरी डेट है। ओके, 8 दिसंबर का आपका Exam लग जाएगा मिलिट्री स्कूल का, class 6 और क्लास 9 के लिए। ध्यान रखें, इसका सेंटर आर्मी कैंट में आता है, जहां जहां उस जैसे Jaipur में हमारा आर्मी कैंट है तो वहां पे ही मिलिट्री स्कूल का Exam लगता है, Sainik School का सिविलियन स्कूल में लगता है। ओके, ध्यान दें। और इसका टाइम टेबल मॉर्निंग में जल्दी होता है, 8 बजे के करीब पेपर स्टार्ट होता है, 8-9 बजे पेपर स्टार्ट हो जाता है, 9 बजे के करीब पेपर स्टार्ट होता है आपका, या 8 बजे के समथिंग इसका टाइम रहता है, 8 बजे आपका क्लोजिंग टाइम हो जाता है। इसके बाद इसका 10 से 11 बजे, 11 बजे तक बच्चा छूट जाता है। ओके, पेपर देके, तो ध्यान दे, ये RMS का रहा। अब बात करें Sainik School का, तो Sainik School, Sainik School ध्यान दे, इसका Exam हम बोलते हैं वो कैसे बोलते हैं, 2024-25। ओके, क्यों? क्योंकि इसका फॉर्म तो फिल होगा 2024 में, Exam होगा वो 2025 में, तो इसको 2024-25 का हम बोलते हैं Exam. तो 2024-25 का Exam आप ध्यान रखिए कि इसका जो फॉर्म है, जैसे मिलिट्री स्कूल का फिल होगा उसकी लास्ट डेट चलेगी, तो ये स्टार्ट होगा सैनिक का, तो ये आपके अक्टूबर में स्टार्ट होगा, अक्टूबर मिड में स्टार्ट होगा, ये स्टार्ट होगा फॉर्म, और आपका दिसंबर मिड तक चलेगा। मतलब अक्टूबर आप लास्ट तक मान लीजिए या मिड में स्टार्ट होगा, और दिसंबर के फर्स्ट वीक सेकेंड वीक में ये क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। दिसंबर के मिड तक ये आपका चलेगा, दिसंबर मिड तक इसका क्या रहेगा, लास्ट डेट रहेगा। ओके, तो ये आपको करीब यहाँ भी 2 महीने के करीब आपको फॉर्म फिल करने को मौका मिलेगा, और ये डेट एक बार दो बार एक्सटेंड होके आपको दिया जाता है। बाकी बेसिकली आप 40-45 दिन का तो फिक्स टाइम मानिए फॉर्म फिल करने का। ओके, जब भी ओपन होगा फॉर्म मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा और आपको मैं पूरा डिटेल्स भर के बताऊंगा। आप भी अपना घर बैठे अपने बच्चों का फॉर्म फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, इतना ज़्यादा हार्ड कुछ नहीं है इसमें। ओके, ध्यान रखिए, Sainik School Military School की बात करें तो Sainik School में लगभग चालान होता है 500 रुपीज़ होता है जो चालान करता है। ओके, और यहाँ पे एस टी एस सी का करता है 550 के करीब, और ओबीसी जनरल कैटेगरी का करता है 650 रुपीज़। ओके, तो ये है Exam इसका होगा बेटा Exam इसका जनवरी के फर्स्ट वीक को होता है, जनवरी के फर्स्ट वीक के संडे को Exam होता है। यदि इसकी डेट भी एक्सटेंड हो जाती है, देन रीजन क्या है, क्योंकि उस दिन सिविलियन स्कूलों में किसी और स्कूल का कैलेंडर रहा, मतलब जैसे एसएससी का, रेलवे का यदि पेपर रहेगा तो ये डेट एक्सटेंड हो जाएगी, बाकी अदरवाइज ऑन टाइम ये Exam कंडक्ट करवा लिया जाएगा। तो अभी तक जो Exam हुआ है वो जनवरी के फर्स्ट वीक के संडे को हुआ है। यदि इस Exam जो 2023-24 को छोड़ के आप देखोगे तो सभी जो Exam हुआ है जनवरी के फर्स्ट वीक के संडे को हुआ है। ओके, और जो military school का हुआ है वो दिसंबर के सेकेंड वीक के संडे को हुआ है। लेकिन इस बार जो लास्ट ईयर देखा जाए तो कुछ रीजन के कारण जो Exam हुआ था वो 28 जन को हुआ था, जो काफ़ी डिले होके हुआ था, क्योंकि उस टाइम पे कैलेंडर था एसएससी के Exam का, तो वो उस टाइम पे ऑन टाइम नहीं हो पाया, तो ये एक्सटेंड होके आपका जनवरी पूरा उसमें लग गया था, मतलब मीन्स 28 जनवरी को Exam हुआ था। तो ये आपका है, मतलब आ, हम हमने आपको बताया कि Sainik School का एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। ओके, इसके साथ साथ आपको ये भी बताया मैंने कि आ, कौन सी क्लास में बच्चा होना चाहिए। इसके बाद मैंने ये बताया कि इसकी Exam कब लगेगी और कब फॉर्म फिल होगा। ओके, ये सारी डिटेल्स बताई, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे वो भी मैंने आपको बताई सारी बातें। इसके साथ साथ मैं बात करता हूँ Syllabus की। तो Syllabus से इसका आप साइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हो, उस Syllabus के अकॉर्डिंग आप अपनी पढ़ाई करें और उसके अकॉर्डिंग आप चेक करें कि प्रीवियस ईयर के पेपर में कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। उसका हम एक अलग से क्लास बनाएंगे कि Sainik School Military School आप करेक्ट कैसे करें। ओके, तो Exam क्लियर करने का वो वीडियो रहेगा जिसमें आपको मैं पूरा आपका मोरल अप करूंगा और उसके साथ साथ मैं आपको गाइड करूंगा प्रॉपरली कि आपको Sainik School को सिलेक्शन पाने के लिए आपको कैसे पढ़ाई करना है, कैसे आपको सिस्टमेटिक तरीके से Syllabus को जानना है, समझना है। ओके, इसके साथ साथ मैं आपको लेके चलता हूँ। अभी आप वेबसाइट पे जाओगे सैनिक मिलिट्री की तो काफ़ी एक बार तीन वेबसाइट चेंज हो चुकी है। ओके, तो जब भी आप फॉर्म अप्लाई होगा तो ज़रूरी नहीं है कि जो लास्ट ईयर जो Sainik School का फॉर्म अप्लाई हुआ था सेम उसी साइट पे हो, किसी और साइट पर भी अप्लाई हो सकता है। फिर भी आप हमारे साथ जुड़े हुए हो तो टाइम टू टाइम आपको अपडेट करते रहेंगे। अब स्टार्टिंग में पहले किसी Sainik School पे फॉर्म फिल किया जा रहा था, उसकी साइट ये थी। ओके, उसका इंटीरियर ये था। यहाँ पे 2023 तक का लास्ट अपडेट रहा, इसके बाद यहाँ पे ये साइट पर कोई वर्क नहीं हो रहा है। ओके, यहाँ पे कोई अपडेट नहीं आ रहा है। हो सकता है कि आने वाला जो Sainik School का फॉर्म है वो इस साइट पे आ सके, लेकिन अभी तक इस पे नहीं आया। ओके, ध्यान रहे यहाँ 2023 तक का जो भी अपडेट था वो यहाँ पे मिल रहा था, पूरा दे रखा है कि लास्ट ईयर यहाँ मेरिट लिस्ट आप डाउनलोड कर सकते हो, कि टोटल क्वालिफाइड लिस्ट डाउनलोड कर सकते हो, कितने स्टूडेंट अप्लाई किए थे 2023 के अंदर फॉर्म, वो यहाँ से आप देख सकते हो। 2023 का रिकॉर्ड इस साइट में मिलेगा। साइट का नाम क्या है, all India Sainik school entrance exam dot N T A dot N I C dot in पे। ओके, अब उन्होंने क्या किया, इस बार चेंज करके फॉर्म कहाँ पे अप्लाई किया गया, exams dot N T A dot A C dot I N, okay. तो इस पे आपका फॉर्म अप्लाई किया गया था। ये एक अलग से उन्होंने साइट तैयार की और उस पर सारा काम हुआ था। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि लास्ट ईयर का यदि आपको Syllabus जानना है तो आपको यहाँ पे आना है इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन में आपको दिख रहा होगा इंफॉर्मेशन बुलेटिन, या इंग्लिश में भी है आपका ये बुलेटिन और हिंदी में भी है। आप दोनों में लैंग्वेज में डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें आपका इच्छा हो उसमें कर सकते हो। जैसे आप डाउनलोड करोगे, यदि यहाँ मैं बात करूँ इस पर डाउनलोड करोगे तो वो डाउनलोड हो रहा है। जैसे डाउनलोड होगा तो ये ओपन होगा। इसमें सारी डिटेल्स दे रखी है, प्रीवियस ईयर कैसे कैसे क्या हुआ, किस प्रकार से फॉर्म फिल किया गया, सारी इंफॉर्मेशन है। ये हर साल इसका प्रोस्पेक्टर आएगा। अभी 2024 का प्रोस्पेक्टर है, चेंज होके 2025 का आएगा। उसमें सारी डिटेल्स आपको दी हुई आएगी, उसको आपको रीड करना है, समझना है, जानना है। जैसे कि अभी इसमें दे रखा है लास्ट ईयर फॉर्म कब से कब भरा गया, सात को ग्यारह को निकला था, सोलह बारह को ये क्या हुआ था, क्लोज हुआ था, फिर भी डेट एक्सटेंड की गई थी। यहाँ पे चार्जेस दे रखा है कि ओबीसी जनरल कैटेगरी को सिक्स फिफ्टी रुपीज़ का चार्जेस लगेगा एंड एसटी एससी कैटेगरी को फाइव हंड्रेड रुपीज़ का चार्जेस लगेगा। तो ये इसमें दे रखी है। ओके, Exam की बात करें तो इसमें दे रखा है सारी चीज़ कि एडमिट कार्ड की बात करें तो मोटा मोटा आपका दस टेन डेज बिफोर आपका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाता है Sainik School की वेबसाइट पे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ध्यान रखिए Exam इसका 21 पहले जन को था, बट उसको अपडेट होके 28 जन को हुआ था, एक्सटेंड होके, ठीक है। Exam का जो टाइम टेबल रहा था इस बार Sainik School का, और हर साल यही सेम टाइम टेबल रहता है, टू पी एम से four thirty P M class six का Exam कंडक्ट करवाया गया था। एंड उसके बाद बात करें नाइन्थ के लिए तो टू पी एम से फिफ्थ फाइव पी एम तक आपका क्लास नाइन्थ का Exam कंडक्ट करवाया गया था। यहाँ थ्री आवर्स नाइन्थ के लिए मिलेगा पेपर करने के लिए, क्योंकि एक सब्जेक्ट वहाँ ज़्यादा है। और class 6 के लिए यहाँ ढाई घंटे का टाइम मिलेगा, मतलब टू आवर्स थर्टी मिनट का टाइम दिया जाएगा Exam देने के लिए। ओके, ओएमआर बेस्ड टेस्ट रहेगा class 6 के लिए और क्लास नाइन्थ के लिए। बात करें तो रिजल्ट डिक्लेयर की बात करें, रिजल्ट अभी तक डिक्लेयर हुआ है 45 डेज में। ओके, लगभग सिक्स वीक, सिक्स इंटू सेवन करोगे आपका कितना बन जाएगा बेटा, 42। ओके ओके 42 बनेगा। तो करीब आप डेढ़ महीने के समय बाद आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। आपने पास हुए कौन से Sainik School में आपका मतलब स्कोर कार्ड रिलीज हो जाएगा, जिसमें आपको पूरा सब्जेक्ट वाइज पता लग जाएगा। इससे पहले आपका एक से दो वीक बाद क्या होगा, आंसर की रिलीज हो जाती है। करीब दो वीक बाद आंसर की रिलीज होती है, जिसमें आप देख सकते हो कि आपकी ओएमआर आपके सामने आएगी, पूरा जो आप Exam में करके आते हो वो सामने आएगी, आपने कौन सा क्वेश्चन का कौन सा ऑप्शन फिल किया, सारी डिटेल्स रहेगी उस पर। ओके, इसके बाद हम देखें इसमें ये स्टेप बता रखा है कि डॉक्यूमेंट्स के लिए क्या क्या ये डॉक्यूमेंट्स है आपके सामने। ओके, इससे भी आप कंफर्म कर सकते हो कि आपको फोटोग्राफ चाहिए, उसका साइज क्या होगा। ओके, कैंडिडेट सिग्नेचर चाहिएंगे, कैंडिडेट्स लेफ्ट थंब चाहिएगा, लेफ्ट नहीं है तो राइट चाहिएगा। Okay, date of birth certificate चाहिएगा। ओके, कम कंप्लीट ऑथराइज्ड होना चाहिए, डोमिसाइल चाहिएगा आपका, कास्ट सर्टिफिकेट चाहिएगा। कास्ट किसको चाहिएगा? Only S T S C O B C N C L को। ओके, यदि बात करें सर्टिफिकेट ऑफ सर्विस, यदि डिफेंस पर्सन है तो उसको सर्विंग सर्टिफिकेट चाहिएगा। ओके, यदि पीपीओ एक्स सर्विसमैन है तो पीपीओ चाहिएगा उसको। ओके, ये आपका ये डॉक्यूमेंट्स है, ये इसमें नहीं चाहिए। ओके, जब ये तो जब फाइनली सिलेक्शन होता है उसके बाद ये आपको एक प्रिंसिपल से साइन करवा के देना पड़ेगा। स्कूल का स्टडी सर्टिफिकेट आता है, वो एक अलग होता है। ओके, ये फाइनली सिलेक्शन के बाद रिक्वायर्ड होता है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको नीड होती है जब Sainik School का आप फॉर्म अप्लाई करते हो। इसके बाद आप जैसे स्क्रॉल करते हुए चलोगे तो आपका इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग दे रखा है कि आपका एलिजिबल क्या होना चाहिए, क्या क्या, मतलब सारी डिटेल्स इसमें इंफॉर्मेशन दे रखी है। शायद इसके बाहर कोई आपको इंफॉर्मेशन नीड हो, मेरे को लगता नहीं है, क्योंकि सारी डिटेल्स इसमें बनाई जाती है, हर एक पॉइंट के लिए डिटेल्स बना रखी है। न्यू Sainik School की पॉलिसी भी बना रखी है और एसएस की भी पॉलिसी बना रखी है। यदि आप जरा भी फ्री टाइम है तो आप इन चीज़ों को देखें। मैं तो अभी बात करूंगा Syllabus की, वो Syllabus को आप अच्छे से समझें। ये Syllabus आ गया। ओके, यदि बात करें class 6 के लिए क्या क्या Syllabus होता होगा Sainik School के लिए, यहाँ इंग्लिश है, मैथमेटिक्स है, इंटेलिजेंस है और जनरल नॉलेज है। यहाँ मैथ्स ओनली 50 मार्क्स, मतलब 50% वेटेज रखती है मैथ्स, तो बहुत बड़ा मेजर रोल है, बच्चों की मैथ्स अच्छी होनी चाहिए। यहाँ देखिए आप मैथ्स 50 क्वेश्चंस आएंगे, 3 मार्क्स का ईच क्वेश्चन होगा, 150 मार्क्स बन गए। 300 का पेपर रहता है तो 50% weightage only for maths. Okay, इसके बाद आपका इंटेलिजेंसी जो मैथ्स के ऊपर ही डिपेंड है, जिसका मैथ्स अच्छा होगा वो 50 नंबर ये भी कवर करेगा। तो 200 मार्क्स है वो ओनली फॉर आपके प्रैक्टिस बेस के क्वेश्चनों की है, जहां हम मैथ में बात करें यहाँ बच्चों को फुल्ली एफर्ट करके 50 आउट ऑफ 50 दिलाते हैं। कोशिश यही रहती है मैथ्स और आईक्यू हम आउट ऑफ करने का ही कोशिश करते हैं। फिर हमारा जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज में आपके पास ऑप्शंस रहता है, आप हिंदी भी चूज कर सकते हो और आप इंग्लिश भी चूज कर सकते हो। हिंदी चूज करोगे तो हिंदी की ग्रामर आएगी, इंग्लिश चूज करोगे तो इंग्लिश की ग्रामर आपके सामने पेपर में देखने को मिलेगी। जो 25 क्वेश्चंस रहेंगे, 2 मार्क्स का 50 मार्क्स की टोटल रहेगी। ऐसे जनरल नॉलेज रहेगा आपका 50 और टोटल पेपर बनेगा 300 और 2 आवर्स का आपको टाइम दिया जाएगा। मल्टी चॉइस रहेगा, इसमें ओएमआर फिल करनी होगी। एंड इसके साथ साथ बात करें Exam का मोड रहेगा इंग्लिश में।
इंग्लिश और हिंदी। Class 6 की बात करें तो इसमें 10 से 15 लैंग्वेज आपको मिलेगी पेपर में, ओके। और क्लास 9 की बात करें तो ये बेटा आपका Syllabus रहेगा। मैथमेटिक्स का आपका 50 क्वेश्चंस आएंगे, 4 मार्क्स इस क्वेश्चन 200, ओके मार्क्स का रहेगा, जहाँ फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वेटेज रहेगा। फिर बात करें इंटेलिजेंसी, मतलब आपके रीजनिंग I Q 25 2 marks का रहेगा, 50 हो गया। यहाँ इंग्लिश की बात करें तो 25 2 मार्क्स का रहेगा, 50 का हो गया। जनरल साइंस हो गई 25 2 मार्क्स की रहेगी तो आपका 50 हो गई। Social science 25 each question 2 marks और 50, टोटल 150 क्वेश्चंस रहेंगे, आपका 400 मार्क्स का रहेगा। ध्यान रखिए कि नो नेगेटिव मार्किंग, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। इसीलिए मैं सभी बच्चों को, स्टूडेंटों को बोलना चाहता हूं कि आप Sainik School का पेपर, military School का पेपर पूरा होल अटेम्प्ट करके आए। वो हो सकता है कि आपका जो अटेम्प्ट किया वो सही निकल जाए, जिससे कि मार्क्स में क्या हो जाए, इंक्रीज, ओके। खाली छोड़ने की इससे बेटर रहेगा। देखिए for admission for class 9 के लिए ओनली इंग्लिश रहेगी लैंग्वेज, जो मैंने पहले बता दिया ऑलरेडी। Class 6 के लिए इतनी लैंग्वेजों में आप पेपर अटेम्प्ट कर सकते हो, इंग्लिश, हिंदी, आसामी, बंगाली, गुजराती, कन्नाडा और मलयालम, मराठी, ओडिशा, ओडिया सॉरी, पंजाबी, तमिली, तेलुगु, उर्दू, ओके। इतनी लैंग्वेजों में आप क्या कर सकते हो, पेपर अप्लाई कर सकते हो, और इतनी लैंग्वेजों में आपको पेपर मिल पाएगा Exam में देखने को, ओके। तो ये रहेगा बेटा आपका। और इसके नीचे आप जैसे स्क्रॉल करते हुए चलोगे तो आपको इनका Syllabus मिलेगा। तो आप इस प्रोस्पेक्टर को डाउनलोड करने के लिए हमारे BrahMos Academy के टेलीग्राम चैनल पर भी जा सकते हो, जिसमें मैं डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको दे दूंगा, उसको क्लिक करके वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो यदि आपको ये वेबसाइट नहीं मिल रही तो, ओके। तो ये सब रहेगा। यहाँ पे एज क्राइटेरिया दे रखा है, अब नीचे इसका Syllabus आ जाएगा। तो ध्यान दें, ये आप यहाँ से डाउनलोड करके अच्छे से सभी चीज़ों को जान लें। Syllabus मिल जाएगा इसके नीचे, जैसे स्क्रॉल करके चलोगे आप, ओके, आप देखना Syllabus आ जाएगा। थोड़ा सा स्क्रॉल करके चल जाना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा नीचे है Syllabus, ओके। ये सैनिक स्कूलों के नाम आ गए, पूरी जो Sainik School रहेगी ये आपका Syllabus आ गया, ओके। जैसे कि Class 6 का मैथ्स का जो टॉपिक रहेंगे वो 25 टॉपिक रहेंगे और इन टॉपिक से कवर होगा आपका मैथ्स का Syllabus. और ये आपका इंटेलिजेंस हो गया। इसके बाद हम बात करें, यह आपका इंग्लिश का रह गया, इंग्लिश के बाद यह आपका रह गया बेटा आ, किसका, मीन्स जनरल नॉलेज का। तो इस प्रकार क्लास 9 का भी है, जैसे स्क्रॉल करोगे तो ये ये आप जो है अभी से भी आप डाउनलोड करके इसमें से काफ़ी चीज़ें स्टडी कर सकते हो, जिसमें Syllabus Syllabus की स्टडी करना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि आपको Sainik School का पेपर क्लियर करना है। इसके बाद हम बात करें तो ये साइड है, इस साइड पर जो भी है अपडेट मिलेगा। लास्ट टाइम का अपडेट भी इस पर ही है, जैसे कि ओमा रिलीज कब हुई, कितने Exam कब लगा, कब कब क्या क्या एक्टिविटीज़ हुई, उसके अनुसार आप गेस्ट डेट पता कर सकते हो कि नेक्स्ट ईयर जो होगा वो इसके अकॉर्डिंग होगा। इसके बाद आप कर सकते हो कि टोटल क्वालिफाइड लिस्ट कौन सी, फर्स्ट रैंक कोई बच्चों को कितने मार्क्स मिला, ओके, वो सारे यहाँ पता कर सकते हो, ठीक है, क्वालिफाइड बच्चों के मार्क्स है। तो ये पोर्टल रहेगा। थर्ड पोर्टल आपका Sainik School की ई काउंसलिंग का रहता है। यदि आपको military school का फॉर्म फिल करना होगा, military school की डिटेल्स चाहिए, तो आपको क्या करना होगा, यहाँ RMS सर्च करना होगा, RMS, और RMS स्कूल सर्च करते ही आपका जो फर्स्ट साइड आएगा वो आप ओपन कर लीजिए। Rashtriya Military School W W Rashtriya Military School होगा। इसका अबाउट सेक्शन खुला है, इसमें होम पेज पे आ जाइए। होम पेज पे आप देखोगे तो ये स्कूलों की डिटेल्स है, यहाँ पर भी आपको काफ़ी इंफॉर्मेशन मिलेगी। जहाँ लास्ट टाइम आपकी थर्ड लिस्ट रिलीज हुई थी RMS की, और सेकंड भी है, फर्स्ट भी है, जो बच्चे इंटरव्यू दे रखे थे उनके लिए, है ना। तो सारी जो अपडेट रहेगी वो सीईटी कॉर्नर में मिलेगा आपको। ये न्यूज़ है, न्यूज़ आपका जो बच्चे ऑलरेडी पढ़ रहे हैं वहाँ पे उनके लिए ये न्यूज़ रहती है मैक्सिमम, ओके। इसके बाद आप इन पांचों military school के बारे में भी जान सकते हो, यहाँ की आ, किस प्रकार की एक्टिविटीज़ यहाँ होती है। तो पांचों स्कूलों के यहाँ सारा अबाउट सेक्शन दे रखा है, तो इस अबाउट सेक्शन को आप अच्छे से समझे, जाने, ओके। तो आई होप आप ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगा होगा और सारी इन्फॉर्मेशन आपको पूरी कंप्लीट मिली होगी। जहाँ तक मेरा कहना है आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन मिस नहीं होगी। तो मेरे को दीजिए इजाज़त, और ऐसे ही हम मिलते रहेंगे अच्छे अच्छे वीडियो में, इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तो चलिए मैं देता हूँ, मेरे को दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।